आज मैं कि पतावा नहीम शक्ति आप लोगों को थो फटर साप तो को हैसे वीक्ति हैं थामरे यौ सब में आज बताता हैं आप लोगों सबनाप किसी साथी का नाम भीने लुआ मुटों को इस प्याख्ति लेकिन इस व्यक्ति ने जो भी की थी उस जोड़ी का भी संवान नी रखा वारे अर याना के अंदर जब कोई पंचाय तो किया को होग्ति अगर कोई जोड़ी कर लिटा तो उस आदमी को कोई भी खाली नहीं बेज था लेकिन इतने के मंड़ी इतना के मंड़ी मुक्ष्य मंत्री मैंने पहले नहीं देखा था कभी में नश्कार में कर्शन उपल रिसमें आप ये सीधी तस्वीरे देख रहे हैं करनाल से करनाल में आज एक बार फिर से सरपन्चों की बैठक हुई है और सरपन्चों ने कुछ एहम फैसले लिए है बीते दिनों जिस तरह से नेताओं दवारा सरपन्चों को च्योर कहा गया लाठी चार्ज किया गया और उनके हकों को किस तरह से छीन कर यानि की दबाव बनाया गया कि जिस तरह से सरकार चाहती है उसी तरह से सरपंच काम करेंगे जिसको लेकर लगातार जो सरपंच है अपनी मांगों को लेकर लाम बंद है आज करनाल के जांबा गाहों में लगबग 200 से 200 सरपंचों की बैठक हुई है क्या कुछ इस बैठक में पास हुआ एक बार जान लेते हैं सरपंच एसोसेशन के जो परदान है उनसे जिनों ने आज एक बड़ी बैठक करने के बाद कुछ महतपून फैसले लिए वो फैसले हैं आने वले लोकसभा चुनावों को लेकर जिसका बिगुल बच चुका है मरसा सरपंच एस इसमें शामिल थे क्या कुछ बताना चाहेंगे हम लोगों सवा साल से हम लोग अपनी मांगे मनवाने के लिए जो भी लोग तंत्रगंदर तरीके होते हैं दरने रखना दरने करना प्रदरशन करना जो भी कारिया उतम सब चिज्जे की लेकिन इस सरकार ने पन चाहितों की म चाहती हैं हम इस शरकार को भी बदलने का काम तो हमारे सभी सात्यों की साहिम लोगोंने ह्कि हम लोग आने वाले लोक्स मजा चुनाव के अंदर आज हम लोगोंने क्रणाल से सुरुवात की ऊप्र अट eli terseLR से दसकि दस लोग सबार जाएंगे और ऑपने सात्यों का यह सात पूरा पर जो आपती जताई आपने उसने किया कुछ बाराय से बेकर फोर्ट से अलगे हैं। एक गल्ट मैसिज देने के लिए कि पंचायतें तो खाने के लिए घुम रही है यह लोग तो हम लोगों को प्रिल जाम लगाया ताकि गाउं के लोग लोगों के खिलाफ हो जाए छोर सबद्यूज की तेथे लोगों ने कुटले लंगरे तक ऐसे सब्सक्राइब के जो हम लोग बता भी नसकते आप लोगों को कि खट्ट्र शाब तो ऐसे व्यक्ति है हमारे अरियाना के अंदर मेटिंग झिना मैं आज बताता हूं आप लोगों कोई मैं किसी साथी का नाम भी निलूँगा इन लोगों इस व्यक्ति का इतना घमंड था बरी मीटिंग के अंदर एक मारे सरपन साथी ने बावना में बैकर जोड़ी कर लिदी खट्र साब के सामने कि मैं आपके सामने जोड़ी करता हूं आप बड़े हो मारे आप यह मांगे मालियों ताकि हम अपने गाउं का विकास कर सके लेकिन इस व्यक्ति ने जोड़ी की थी उस जोड़ी का भी सम्माननी रखा बाहरे और याना के अंदर जब कोई पंचायत होती है ना कोई व्यक्ति जोड़ी कर लेता है तो उस आदमी को कोई भी खाली नहीं बेजता लेकिन इतने का मंडी मुख्या मंत्री मैंने पहले नहीं देखा था कभी अब तो लोग सबा का चुनाव लड़ रहा तो हमारी सभी पंचायते बिलकुल बीजेपी खिलाब अपने लोगों को जागरूप करेंगे और लोगों को अराने का काम अर्याना की पंचायते करेंगी यह का करनाल लोकसभा से कैसा कंडेट उतारते हैं अगर वीपक्षी पार्टी मजबूत कंडेट करनाल को देखती है तो बाकी काम अर्याना की पंचायते खट्र साब को दूर्ट चाने के काम करेंगी फिलाल यानि कि सीधे तोर पर दावा ये किया जा रहा है कि लोकसभा पेर बदल हुआ है राजनितिक फेर बदल हुआ हर्याना के मुख्य मंतरी बदले है क्या आपको कुछ अभीद है कि नए मुख्य मंतरी कुछ संग्यान लेंगे आपकी बातों के उपर नai मुख्धे मंत्री कि जो उनका मन पर करेंगे हमारा काम है उन्होंने अमारे अधिकार खतम किये हैं हमारा काम आपना अर्यान से 179 का में उनको खत्म करने काम किया पूरे देश में जितने भी 23 परदेश हैं उनमें किसी ने भी संसोधन करने का काम किया किसी ने ने किया और उने तो सरपंचों की पावरें बढ़ाने का काम किया है और इनोंने सर पंचोंकी पावर खतम करने काम कि theo बिद्द सब्सक्राइब काम जैसे लिप नमड़रा से विए बोठी होते हैं वह एक फिर गाहों में सत्र प्रसेंट समझते गाहों में अन्य में होते हैं रॉप्रण adel तक थाने तक वह जाने न को खतम करने का काम किया लंबरदारी खतम करने काम किया सरपंचो को के अधिकार कम करके आने वाले समय में बिल्कुल खतम करने का काम की सोची है और उन्हें किया है तो आज लाठियां मारने का जो भी संग्ठन रोड पे आया है किसी अपनी मांग मांगने के लिए उन्होंने उनकी बात नही अपने करम की हैं जो करम का इसाब इनका ओना है और इनका सूद समेत सरपंच होए चाए करमचारी होए चाए किसान होए वो सूद समेत इनका उतारने का काम करेगी इनके जो जो करम जो इनके किया है इनके करम इनके सामने आएंगे इनके आग्या आएंगे और ब्याज समेत इ देखो यदि यदि खटर में काबलियतों तो सेंटर्ग वर्मिन्ट में जो जो पर किल भी यह वह इसको पर उतारती की कि इसक Kal Süobile करती है इसने इसके करम प्री मोशन के है पहले तो उपर सभी है और आभ लोकसभा से भी डिमोशन होने वाड़ी है यदि यदि दूसरी मजबूत यदि कंडिडेट आता है तो हम उसका ऐसा सयोग देंगे पूरा योगदान देंगे पार्टी कोई भी हो जो मजबूत होगा उसका सयोग देंगे हमें इस बात से कुछ नहीं लेना देना है को किसको द परदान जी एक सवाल का जवाब मैं जरूर जानना चाहूंगा जो जेजेपी है वो बीजेपी के साथ सत्ता में थी अब यानि की चुनावी दूरियां हो गई है क्या लग रहा है आपको की जो जेजेपी है अगर वो दुशन चोटाला आपके लिए कोशिश करते तो आपक की जो पार्टी की मात देश की देश क्या रहा है करें एक जूट होकर वीजेपी को सबक सिक एक काम करें यह सभी बीटी में बनाई हुए बीजेपी ने दूसरें चोटाला की तो फाइलें त्यार कर रखें लोगों ने जैसे बोलेंगे इनके इसारे प्रैस ही चलेगा जिस दिन चलना बंद कर दिया उजनु भागा जेले में ठोक देंगे इसको यह तो बीटी महिन की लोगों को इसलिए बार दूसरें चोटाला लोगों को मुरुख बना गया सभी किसान और मजदूर के वोट में लेकिन जाक है खट्र साब की गोदिम बेट गया और पूरे पांच साथे च्यार साल परदेश को लुटने का काम करिया यह सरपंचा आप देख सकते हैंगी पूरी तरह से आपके चैनल के मादम से मैं एक बात करना चाहता हूं जो साथी चुनाओं में रह गए थी सरपंची के चुनाओं में मैं उन साथियों एक बात करना चाहता हूं के साथियों हमारे तो साथियों तीन साल रह गी यह लड़ाई हमारी नहीं है हम आग्गे की लड़ाई लड़ सोना वोलिया अपने के लिए सिक्वे बूल के और इस बीजेपी सरकार को सबक्षी खानाया काम करें मरसात एक और सरपंच हैं जो आज की बैठक में मौझूद रहे सरपंच अब क्या नाम है आपका कौन से गाउं से हैं और जिस तरह से आज की बैठक हुए हैं पहले भी बैठक होती रही हैं लोगों से जो इस समय ख़बर को देख रहे हैं क्या कुछ कहना जाएंगे मेरा नाम रतन सिंगा मैं गाउन नड़ी खुर्ट से सरपंच हूँ और मैं करनार जिले का सरपचेशन का परदान हूँ मैं आपके चैनल के मद्दम से एक बात कर रहा हूँ कि जब मोदी साब चार सो पार का नारा दे रहे हैं और इनकी इतनी जबर्दस लोग पिरते हैं तो दस कंडिदेट अर्याना में लोग साब हमें हैं तो उनुमें से 6 कांगरेसी क्यों उतार रहे हैं इन पर अपने पार्टी के लोगों का क्या ब्रोषा नहीं है या यह 400 पार सिरफ कांगरेस को मिला के ही कर रहे हैं आगे चलकर कितना यानि कि सफल हो पाएगा लेकिन सर्पंचों ने हर्याणा के सर्पंचों ने बीजेपी के खिलाफ बिगल जरूर फूख दे हैं मेरी आप सभी से पील जो भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं से साथ के साथ जरूर शेयर करें आज करनाल के गाउंट जा लाफ है मेरी आप सभी से पील इस वीडियो को देखे भी इसे शेयर भी करें आप देख रहे हैं मैं हुआ कर्शिन उपल करनाल से आप सभी के साथ लाइव